नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसी जानकारी लेकर आया हूं जिसको जानना आपके लिए बहुत अधिक जरूरी है। ऐसी पत्तागोभी से बचिए। आठ साल की बच्ची के दिमाग में पहुंचा टेपवर्म, दिए सौ से अधिक अंडे। दोस्तों आठ साल की बच्ची के दिमाग में टेपवर्म यानी फ़ीताकृमि के सौ से अधिक अंडे मिले हैं। सिर दर्द से शुरू हुई यह बीमारी तब गंभीर हो गई जब लड़की को मिर्गी के दौरे पड़ने शुरू हो गए। दिल्ली के फॉर्टिस हॉस्पिटल में ब्रेन के ऑपरेशन के बाद अब वह स्वस्थ है, लेकिन इस छोटी सी बच्ची के लिए यह सफर काफी तकलीफों भरा रहा। जानिए ऐसा कब, क्यों और कैसे हुआ। दोस्तों गुरुग्राम की रहने वाली आठ साल की बच्ची को पिछले छह माह से सिर दर्द की शिकायत थी। दर्द के कारण बार बार दौरे भी पड़े। पेरेंट्स उसे लेकर दिल्ली के फॉर्टिस हॉस्पिटल पहुंचे। जांच में सामने आया कि ब्रेन में कुछ सिस्ट मौजूद हैं। डॉक्टरों ने लक्षणों के आधार पर माना कि लड़की न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस बीमारी से परेशान है और इलाज किया गया। उसे सूजन को कम करने के लिए दवाइयां दी जाने लगी। उसके दौरों को मिर्गी का दौरा समझकर काफी समय तक दवाइयां दी गई। इसके बाद भी कोई असर नहीं हुआ और सिर दर्द बढ़ता गया। गंभीरता इस स्तर पर बढ़ गई कि बच्ची को सांस लेने में भी दिक्कत होने लगी। ऐसी स्थिति में सी टी स्कैन किया गया। रिपोर्ट में पता चला कि उसके ब्रेन में सौ से ज्यादा सिस्ट हैं, जिन्हें ध्यान से देखने के बाद डॉक्टर समझ गए कि ये टेपवर्म अंडे हैं। इस बीमारी को न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस कहा जाता है। बीमारी की मुख्य वजह पता चलने के बाद ब्रेन का ऑपरेशन कर इन झिल्लियों को निकाला गया। बच्ची की हालत में सुधार है, लेकिन बड़ा सवाल है कि ये अंडे बच्ची के दिमाग में कैसे पहुंचे। बी बी सी की एक रिपोर्ट के मुताबिक गुड़गांव स्थित फोर्टिस अस्पताल में न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट के डायरेक्टर डॉक्टर प्रवीण गुप्ता की देखरेख में बच्ची का इलाज चल रहा है। डॉक्टर प्रवीण के अनुसार साफ सफाई न करने पर, दूषित खानपान और अधपकी चीजें खाने से टेपवर्म पेट में पहुंच जाते हैं। शरीर में खून के प्रवाह के साथ ये अलग अलग हिस्सों में चले जाते हैं। दोस्तों अब आपके मन में सवाल आया होगा कि ये टेपवर्म है क्या। टेपवर्म यानी फ़ीताकृमि एक परजीवी है। यह अपने पोषण के लिए दूसरों पर आश्रित रहता है। इसकी पांच हजार से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं। इसकी लंबाई एक मिलीमीटर से पंद्रह मीटर तक हो सकती है। इसके शरीर में डाइजेस्टिव सिस्टम न होने के कारण पचा पचाया भोजन ही यह खाता है। अब बात आती है कि कैसे शरीर में पहुंचा tapeworm. S M S hospital Jaipur के डॉक्टर सुधीर महर्षि के अनुसार ऐसे लोग जो पार्क मीट यानी सुअर का मांस खाते हैं, उनमें टेपवर्म होने की आशंका अधिक होती है। दूषित पत्ता गोभी, पालक जैसी सब्जियों से भी इसके फैलने का खतरा रहता है। खासकर बारिश के दिनों में ऐसी सब्जियों को खाने से बचना चाहिए। इसके अलावा गंदे पानी और मिट्टी में उगाई गई सब्जियों से भी यह फैलता है। दूषित और अधपका पार्क मीट, मछली और सब्जियों से यह टेपवर्म शरीर में पहुंचता है। यहाँ इसके अंडे से निकलने वाला लार्वा रक्त के संपर्क में आने पर ब्रेन तक पहुंचता है। डॉक्टर सुधीर महर्षि के अनुसार अगर किसी को अक्सर सिर दर्द की शिकायत रहती है या दौरे पड़ते हैं तो न्यूरोलॉजिस्ट से मिले। इसके अलावा कई बार व्यक्ति के बिहेवियर में भी बदलाव आना इसका एक लक्षण हो सकता है, क्योंकि इसका लार्वा ब्रेन के जिस हिस्से में होता है वहां की कार्य प्रणाली को प्रभावित करता है। अब बात आती है कि इससे आपको कैसे बचना चाहिए। दोस्तों, सब्जियों को अच्छे से धोकर और पकाकर खाएं, खासकर इन बरसातों के मौसम में। खासकर बारिश के दिनों में सलाद और कच्ची सब्जी खाने से बचें। दूषित मीट और अधपकी मछली खाने से बचें। फिल्टर पानी का इस्तेमाल करें। बारिश के दिनों में संभव हो तो पानी को उबालकर ठंडा करके ही पिएं। तो दोस्तों, आप भी इन सावधानी को बरतते हुए इस समस्या से बच सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।